तो नमस्कार, जय हिंद, जय भारत दोस्तों, और कैसे हैं आप सब। तो आप सभी को आज दशहरे की शुभकामनाएं और बहुत बहुत मुबारकबाद। तो दशहरा आप सब अपने परिवार के साथ में हंसी खुशी मनाइए और खूब सारा एंजॉय कीजिए। तो दोस्तों आ, आज की वीडियो जो है वो एक्चुअल में guldaudi के ऊपर है। अगर आपने guldaudi के प्लांट अपने पॉट में लगा रखे हैं तो इस टाइम पे आपने क्या-क्या काम करने हैं वही बताना है ज़रूरी, क्योंकि ये ही वो टाइम है जब सबसे ज़्यादा हमारे guldaudi को नुकसान होता है। तो मेरे एक व्यूअर की कमेंट आई रख आ रखी है कि आ, ये जो उनके ये ब्लीडिंग हार्ट का प्लांट है और उसके उनमें इसमें ग्रोथ नहीं आ रखा है। ब्लीडिंग हार्ट प्लांट को हम अगले वीडियो में कवर करेंगे। तो फ़िलहाल अभी जो हमारा मेन टॉपिक है वो है guldaudi। और आप देखेंगे तो अभी हमारी guldaudi में देखिए छोटी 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 कलियां बनने लग रही है, बननी शुरू हो चुकी है। और अगर देखेंगे तो यहाँ पर भी ये देखिए छोटी छोटी कलियां आपको दिखाई दे रही है। यहाँ पे थोड़े कलियों का साइज बड़ा हो गया है। तो इस टाइम अगर आपके guldaudi ज़मीन में वो प्रॉब्लम नहीं रहेगी, मगर आपके अगर गमलों में guldaudi लगी है तो ये प्रॉब्लम ज़रूर आती है और हर गार्डनर को आती है। तो वो प्रॉब्लम क्या होगी वो चीज़ का ही मैं आज आपसे डिस्कस करूंगा और वही बताऊंगा। तो चलिए करते हैं वीडियो शुरू। वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों देखिए इस टाइम पे जो हमारा इस टाइम क्या होता है कि वेदर चेंज हो रहा है आपका, क्लाइमेट भी चेंज हो रहा है। तो हमारे जो मिट्टी है ना वो इस टाइप से एकदम ड्राई हो जाती है। देखिए परसों कल शाम को कल सुबह पानी दिया था हमने और ये देखिए मिट्टी कितनी ड्राई हो गई है। और एक में नहीं है देखिए सारे में, क्योंकि इस टाइम क्या रहता है कि हमारे जो मौसम चेंज हो रहा होता है और guldaudi का जो मिट्टी की नमी है इस टाइम में बहुत जल्दी उड़ जाती है, क्योंकि हवा में भी वो मॉइस्चर नहीं है। तो इस टाइम क्या है, सुबह शाम सर्दी हो रही है, दिन में तेज़ गर्मी है, तो एकदम से प्लांट को असर पड़ता है। तो इस टाइम पे खासकर अपने प्लांटों की आप ज़रूर ध्यान दीजिए, ज़रूर केयर कीजिए। अगर इस टाइप से आपके मिट्टी सूख रहे हैं तो इसके लिए आप दो काम करिए। एक तो आप इसकी गुड़ाई कर दीजिए, अच्छे से गुड़ाई कर दीजिए, और एक जो भी कंपोस्ट आपके पास अवेलेबल है वो कंपोस्ट डाल दीजिए। और क्योंकि इस टाइम मिट्टी एकदम हार्ड हो जाती है, हम गुड़ाई करते रहते हैं मगर फिर भी देखिए कितनी हार्ड हो रखी है मिट्टी। तो आपने क्या करना है, मिट्टी को एक बार गुड़ाई करना है और साथ में जो है कंपोस्ट दे देना है, क्योंकि यही टाइम है जब हमारे guldaudi की फ्लावरिंग को सबसे ज़्यादा नुकसान होता है, प्लांट को सबसे ज़्यादा नुकसान होता है।
तो आप देखिए कली सब में बनने लगी है तो एक तो कंपोस्टिंग कर दीजिए और साथ में आप पानी जो जब तक अच्छी तरह से सर्दी शुरू नहीं हो जाती तब तक आप इसको हर दिन पानी देना पड़ेगा। अगर आपने गमलों में लगाए हैं तो, गमले में अगर आपने लगा रखे हैं तो आपको हर दिन पानी देना पड़ेगा अपने गमलों को, क्योंकि इस टाइम हवा में मॉइस्चर नहीं रहता और जिसकी वजह से हमारे प्लांट एकदम से सूख जाते हैं और उसका इफेक्ट ये पड़ता है कि जो कलियां बन रही होती है वो फ्लावरिंग में नहीं जा पाती। तो अगर आप इस टाइम पे अपने guldaudi की अच्छी केयर कर लेंगे तो guldaudi आपको अच्छा तो फ्लावर करेगी ही करेगी। और क्योंकि गमले छोटे रहते हैं, जल्दी से मट्टी सूखता है, गीला भी जल्दी होता है, तो आपने अपनी मट्टी की नमी को बना के रखना है, अपने गमलों की नमी को बना के रखना है, क्योंकि फ्लावरिंग का टाइम आने वाला है। अगले 20-25 दिन के अंदर हमारे जो guldaudi की जो बहार है वो शुरू हो जाएगी। और आप देखिए हर हर प्लांट में कलियां आ चुकी है। इस टाइम में जो आप कर सकते हैं, ये ये मैंने यहाँ पर बनाया हुआ है, ये सरसों की खल्ली का पानी है। दो दिन भिगाने के बाद जो पानी का कलर है वो देख लीजिए आप, इस टाइप से हो जाता है। और ये मैं इनको देने की तैयारी कर रहा हूँ क्योंकि इस टाइम में गमले सूखे हैं और जो देंगे वो खाद जो भी देते हैं आप एकदम लिमिटेड दीजिए। खाद इतना देना है आपने कि गमलों के बाहर ना आए। ये देखिए जो भी हम देंगे वो इतना देंगे, पानी भी देंगे तो इस टाइप से देंगे कि पानी बाहर ना आए। और ये खाद जो हमने दी है वो क्या है, दोनों काम करेगा। एक तो हमारे गमलों को नमी भी प्रदान करेगा और साथ में खाद जब पानी बाहर नहीं आएगा तो वो एक गमले में बैठ जाएगा और guldaudi के पोषण के लिए जो उसको चाहिए वो उसको मिल जाएगा। तो ऐसे करके आप दे दीजिए अपने सरसों की खली। ये पाँच लीटर का डब्बा है मेरा, जिसमें मैंने ढाई सौ ग्राम सरसों की खली डाली है और दो दिन भिगाने के बाद इसका जो लिक्विड बना है वो इस टाइप का है। अगर आप ज़्यादा गाढ़ा नहीं देना चाहते तो आप इसी में पाँच लीटर पानी और मिला के भी अपने प्लांटों को दे सकते हैं, क्योंकि खाद का जो भी आप इस टाइम दें वो खाद बिल्कुल लिमिटेड होनी चाहिए, क्योंकि गड़बड़ नहीं करनी है हमने। तो यहाँ पे दे दिया, अब यहाँ भी दे देते हैं। बस उतना दीजिए जितना आपके पेड़ों को मिले, मट्टियों को मिले, बाहर ना निकले, क्योंकि बाहर निकलेगा तो आ, वो आ, नुकसान तो नहीं करता, मगर ये है कि पेड़ों को ढंग से नहीं मिल पाता है। तो ज़रूरत के हिसाब से अपने प्लांट को आप खाद दे दीजिए, और मैं तो दे ही रहा हूँ। और थोड़ा वो है कैमरा हाथ में है, दोनों चीज़ें एक साथ नहीं हो पाएंगी, तो मैं बाद में दूंगा अपना खाद का प्रोसेस, बाद में पूरा करता हूँ, वीडियो बन जाए तो ये चीज़ ध्यान रखिए। और हमारा जो प्लांट है वो घर के इस तरफ रखा हुआ है, आप कोशिश करें कि आपका प्लांट एकदम फुली सनलाइट में रहे, जिससे पौधे की जो ग्रोथ है वो अच्छी आए, अच्छा मिले, क्योंकि हर एक में कलियां आ गई है। ये देखिए, तो हर किसी को खुशी होती है जब वो अपना मेहनत करता है और वो मेहनत का जब रिजल्ट आता है तो हर किसी को खुशी लगती है। और ऐसा नहीं है कि कटिंग में कलियां आई है, पुराने प्लांटों में कलियां नहीं आई है। ये पुराना प्लांट है, ये देखिए पुराने प्लांट में भी कलियां आ गई है, कटिंग के प्लांटों में भी आ गई है, सकर के प्लांटों में भी आ गई है। तो सारे प्लांटों में कली आ जाती है, क्योंकि अब सुबह और शाम का टेम्परेचर थोड़ा बदली हो गया है, केवल सुबह शाम सर्दी होने लगी है और दिन के समय में थोड़ा गर्म है और जो गर्मी बनी रहेगी। तो इस टाइप से आप अपने गमलों को इस टाइम पे आपने नमी बना के रखनी है और कंपोस्टिंग इस टाइम पे बिल्कुल सही रखिए, जिससे आपके guldaudi अगले 15 से 20 दिन में ये फ्लावरिंग शुरू करेंगे। तो जब फ्लावरिंग शुरू करेंगे उस टाइम मैं वीडियो दूंगा आपको कि आपने क्या-क्या काम करने हैं फ्लावरिंग के टाइम पर। तो फ़िलहाल अभी कलियां बन रही है और इन्हें हमने ज़्यादा डिस्टर्ब भी नहीं करना है प्लांट को। तो अपना खाद वगैरह पानी वगैरह टाइमली दीजिए, और अगर पानी देते हैं, अगर सुबह देते हैं तो सुबह ही दीजिए और शाम को देते हैं तो शाम को दीजिए, और टाइम आपका सेट होना चाहिए, क्योंकि अगर सुबह देते हैं और अगले दिन आप शाम को देंगे तो वो डिस्टेंस बन जाएगा और गैप बनेगा और उस टाइम पे प्लांट सूख जाते हैं, जहाँ रूट थो-, थोड़े से डिस्टर्ब हुए और फिर हमारे guldaudi को ग्रोथ लेने में टाइम लग जाता है। तो इस टाइम पे सूखते भी जल्दी हैं हमारे प्लांट और मरते भी जल्दी हैं। तो ये देखिए सारे प्लांटों में अभी कलियां ही कलियां दिखाई दे रही है, हर प्लांट में कलियां ही कलियां दिखाई दे रही है। ये देखिए, तो किसको अच्छा नहीं लगता अपने प्लांटों की ग्रोथ देख के, खासकर हम गार्डनर वालों को तो ये हमारा मेहनत का फल है, और जब मेहनत का फल आता है तो किसी को भी अच्छा लगता है। तो खासकर आप यही है कि इस टाइम पे अपने प्लांट की अच्छी केयर करें, धूप में तो रखें मगर पानी जो है बिल्कुल टाइमली दीजिए और लिमिटेड दीजिए, खाद वगैरह दीजिए लिमिटेड दीजिए, और जिससे आपको guldaudi अच्छा फ्लावरिंग करेगी। तो आज के लिए वीडियो छोटी है मगर क्योंकि ज़रूरी है, ये चीज़ें हम मिस करते हैं, छोड़ देते हैं, जिसकी वजह से हमारे को नुकसान होता है, प्लांट को नुकसान होता है। आपका वो मेहनत जो रहता है, हम आप जो भी मेहनत करते हैं वो मेहनत का अगर रिजल्ट नहीं मिल पाएगा उस तरीके से, तो हम सबका मोराल में असर पड़ता है। तो ज़्यादा बात नहीं करूँगा, तो आप ये काम ज़रूर कर लीजिए। अगर आपने पिंचिंग वगैरह ना की हो तो पिंचिंग वगैरह भी कर सकते हैं। जिनकी कलियां ना शुरू हुई हो वो आदमी, खासकर ये गमलों में लगाए हुए बात है, क्योंकि सब जगह का वेदर कंडीशन अलग है, सब जगह का मौसम का टेम्परेचर और कंडीशन अलग है, जिसकी वजह से आगे पीछे ज़रूर रहते हैं हमारे guldaudi, मगर खिलते सभी के हैं। और हमने यहाँ पे पन्नियों में भी लगाए हुए हैं, पन्नियों में भी लगा रखा है और जो अच्छा चल रहा है फ़िलहाल। और अभी आप देखेंगे तो ये देखिए ज़्यादा भी नहीं है, अभी अ, अभी एक हफ्ते पहले लगाए हुए प्लांटों की ये देखिए कलियां भी बनने लगी हैं, क्योंकि ये सब चीज़ें रहती है आपकी केयर के ऊपर। आपका केयर जैसा होगा आपके प्लांट आपको रिजल्ट उसी टाइप का देंगे। आपने केयर ढीली करी प्लांट आपके ढीले हो जाएंगे, अगर आपने केयर अच्छी करी तो प्लांट भी आपको वैसा ही अच्छा रिजल्ट देंगे जैसा आप चाहते हैं। और ये किसी एक प्लांट की नहीं है, हर प्लांट में वो है। तो फ़िलहाल मैं छाया वाले जगह पे वीडियो शूट कर रहा हूँ, क्योंकि मैंने बोला ना दिन में गर्म ज़्यादा हो चुका है। तो ऐसा करके आप अपने guldaudi या किसी भी प्लांट की केयर कीजिए, क्योंकि इस टाइम हर प्लांट के जो है हमारे गमले सूख जाते हैं, हर प्लांट में वो प्रॉब्लम रहेगी। और बस आप करते रहिए, लगे रहिए, क्योंकि टाइम सभी के पास नहीं होता, सभी के पास टाइम लिमिटेड है, हमारे पास भी टाइम लिमिटेड है। तो ऐसे करके आप अपने guldaudi की केयर कर सकते हैं। और हर बार बोलता हूँ कि किसी दिन अपने पूरे प्लांट की आपको वीडियो दिखाऊंगा, मगर दिखा नहीं पाता हूँ। कोशिश करता हूँ हर बार दिखाने का, क्योंकि ये तो फ़िलहाल मैं आपको अपने बरामदे के आगे के तकरीबन ही प्लांट दिखाता हूँ। जो घर के अंदर रखे हुए हैं उन प्लांटों को कवर करने का टाइम नहीं मिल पाता। तो जब भी कोशिश रहती है आपको छोटी-छोटी झलक ज़रूर दिखाता हूँ। तो फ़िलहाल हमारे प्लांट है और ये देखिए पॉन्सेटिया की कटिंग जो मैंने खुद घर में ही तैयार करी थी दोनों। और अभी आप देखेंगे मेहनत का रिजल्ट जो रहता है वो जब इस तरीके से आता है, इस तरीके से भर के आता है ना, तो दिल खुश हो जाता है इन चीज़ों को देखकर। और फिर लगता है कि यार यही है जिसके लिए हम अपना पूरा साल अपने Garden को योगदान देते हैं, चाहे दो घंटा दे चाहे चार घंटा दे, मगर जब फ्लावरिंग वगैरह चलती है और इस तरीके से चलती है तो फिर मन तो बल्ले बल्ले हो जाएगा। फ़िलहाल तो चलती है। चलिए मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, और आप सभी को दशहरे की लाखों शुभकामनाएं, ढेर सारी शुभकामनाएं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। जो मेरे मित्र हैं जिनकी कमेंट आई है कि आ, उनके guldaudi ब्लीडिंग हार्ट के प्लांट में ग्रोथ नहीं आ रही है, उसकी वीडियो में मिलता हूँ मैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद जय Bharat, Vande Mataram, bye bye, take care.